पुर्ण निवासी श्री निलेश पुरवार जी और हमारे लक्षमी कान सीख्ची जी आप दोनों के सयुक प्रयास से बाला जी आग्रो इनस्ट्रिस की आज यहां पर शुरुवात हो रही है और यहां लोकली मुंखफली दाने को प्रिक्यूर करके उसे आप उसकी प्रोसेसिंग करके और उसे बांगला देश, दुबाई और नेपाल इन तीन देशों में इसका निर्यात किया जाएगा बारत सरकार का वानिज्य और उद्योग मंत्राले पूरी तरीके से प्रयासरत है कि हम अपने एक्सपोर्ट टार्गेट को जो इस वर्ष 2021 के लिए 400 बिलियन डॉलर का मर्चनडाइज एक्सपोर्ट टार्गेट वर्खा गया है उसके लिए हम जादा से जादा अपने एक्सपोर्ट से जुड़े हुए जो यूनिट्स है जो इंडस्ट्री बॉडीज है उनको सयोग करे और मुझे खुशी है कि इस 400 बिलियन डॉलर के एक्सपोर्ट टार्गेट को प्राप्त करने में आपने एक बहुत मैत्वपूर कदम उठाया है यहाँ पे बाला जी आगरो इंडस्ट्री के माधिम से एक बड़े 50 करोण के लगभग का जो निर्यात का लक्ष है मुंगफली दाना का वो यहाँ से रखा गया है तो मैं इनको बहुत शुब कामनाय देती हूँ और मैं ये भी कहना चाती हूँ शेतर के लोगों से कि महुबा की अपनी एक एतिहासिक सांस्कृतिक पहचान है और यहां बहुत अपार शम्ताएं भी हैं संभावनाएं भी हैं हमारा मंत्राले पूरी तरीके से सहीयोग करने के लिए तयार भी है और ऐसे ही और हमारे इस छेतर के बीच में से जो नौजवान है वो निकल कर आए और उद्योग को लगाने में वो अपना रूची करेगी सरकार की क्या नीती रहेगे उसको पढ़ने के लिए तक रूची मैं यहां पर आई हूँ कि तो मैंने सब पहले यहां के जो इंडास्ट्री डेपार्ट्म medidas से जुड़े हुए अधिकारी है उनके साथ यहां पहुचने से पहले अभी वैठक की और उनसे मैंने जानकारी की महोबा के बारे में तो यहां की अपनी एक सांस्कृतिक विरासत है उसके साथ जो आप बता रहे हैं स्टोन क्रशिंग का जो काम है यहां के लोग करते हैं और पीतल का हैंडीक्राफ्ट का काम भी यहां पर होता है तो मैंने यह जानने का प्रयास किया और इंडस्ट्री डिपार्टमेंट प्रयास कर रहा है यहां पर एक इंडस्ट्रियल पार्क की सापना के लिए उसके लिए जमीन अक्वायर की जा चुकी है और शासन को मानसे उसको में से